किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे बरसात के मौसम में उड़द की सफल उन्नत वैज्ञानिक खेती के बारे में। बरसात के मौसम में आप उड़द की खेती से 60 से 70 दिनों में अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। इस वीडियो में हम आगे बात करेंगे कि बरसात के मौसम में किस प्रकार से आप उड़द की खेती कर सकते हैं। उड़द की खेती के सभी मुख्य बिंदु जैसे कि उपयुक्त मिट्टी, बुवाई का सही समय, खेत की तैयारी कैसे करें, बुवाई किस प्रकार से करें, बीज उपचार, बीज दर, खरपतवार नियंत्रण, खाद, उर्वरक और कीट व रोगों का नियंत्रण कैसे करें और किस प्रकार से आप उड़द की खेती से अधिक से अधिक उत्पादन ले सकते हैं। यानी कि इस वीडियो में मैं आपको उड़द की खेती की संपूर्ण बुवाई से कटाई तक की A to Z जानकारी देने वाला हूँ, जिससे किसान भाई बरसात के मौसम में आसानी से उड़द की खेती कर सकते हैं और कम जगह से कम समय में अधिक उत्पादन, अधिक लाभ कमा सकते हैं। इस वीडियो में आखिर तक बने रहिए। पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आगे भी आपको हमारी हर एक नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, अगर आप बरसात के मौसम में उड़द की खेती कर रहे हैं तो आप उन क्षेत्रों या उस खेत में उड़द की खेती ना करें जिस खेत में पानी का भराव होता हो। अगर आपके क्षेत्र में अत्यधिक बरसात होती है, खेत में पानी का भराव या पानी का दबाव होता है, तो उस खेत में आप भूल कर भी उड़द की खेती ना करें। तो चलिए बात करते हैं स्टेप बाय स्टेप उड़द की वैज्ञानिक सफल उन्नत खेती। पहला बिंदु आता है उपयुक्त मिट्टी। वैसे तो किसान भाइयों, उड़द की खेती आप बरसात में जल निकास वाली मिट्टी में करें। उड़द की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी की बात करें तो सभी प्रकार की हल्की मध्यम मिट्टी में आप उड़द की खेती कर सकते हैं। बलुई दोमट मिट्टी भी इसकी खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है, तो आप उस हिसाब से मिट्टी का चयन कर सकते हैं। बुवाई के समय की बात करें तो बरसात के मौसम में जब आपके क्षेत्र में अच्छी बरसात हो जाए, यानी कि जून से जुलाई महीने में आप उड़द की बुवाई कर सकते हैं। यानी कि इसकी बुवाई आप ज़्यादा अगेती भी कर सकते हैं और ज़्यादा पछेती भी, क्योंकि उड़द की फसल 60 से 70 से 75 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसके बाद अगला बिंदु आता है खेत की तैयारी कैसे करें। किसान भाइयों, उड़द की खेत की तैयारी करने के लिए गर्मी के दिनों में ही खेत की अच्छी गहरी जुताई कर ले, कूली पाटा लगाकर या रोटावेटर से खेत की मिट्टी को बारीक या समतल कर लें।
अब खेत तैयारी में खाद उर्वरकों की बात करें तो आप गोबर खाद का प्रयोग ज़रूर करें। जितनी खाद आपके यहाँ पर उपयुक्त हो जाती है, लगभग दो या तीन ट्राली, तो गोबर खाद बिखेर सकते हैं प्रति एकड़ खेत में आप। वहीं रासायनिक खादों की बात करें तो दो कट्टे एसएसपी, यानी कि उड़द एक दलहनी फसल है, इस कारण उड़द में सल्फर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, इसलिए प्रति एकड़ आप दो कट्टे एसएसपी यानी कि सिंगल सुपर फास्फेट खाद का बिखेर सकते हैं। उसी के साथ 20 किलोग्राम आप पोटास को मिला सकते हैं। बहुत से किसान भाई डीएपी का प्रयोग भी करते हैं। तो इस प्रकार से आप खेत की तैयारी कर रोटावेटर से मिट्टी को बारीक या समतल कर सकते हैं। बुवाई विधि की बात करें तो कुछ किसान तो साधारण तरीके से छिड़काव कर उड़द की बुवाई कर देते हैं और कुछ किसान सीड ड्रिल से उड़द की बुवाई करते हैं। अगर आप भी सीड ड्रिल से उड़द की बुवाई कर रहे हैं तो लाइन से लाइन की दूरी आप 20 से 25 सेंटीमीटर के आसपास रखें। वहीं पौधे से पौधे की दूरी 10 सेंटीमीटर और जब भी आप बुवाई की गहराई की बात करें तो 4 से 5 सेंटीमीटर के आसपास गहराई होना चाहिए। इस प्रकार से आप सीड ड्रिल से उड़द की बुवाई कर सकते हैं। जब आपके क्षेत्र में अच्छी बरसात हो जाए उसी के बाद आप बुवाई करें। बीज दर की बात करें तो प्रति एकड़ लगभग 8 से 10 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। अगर आपने उन्नत हाइब्रिड किस्म का चयन किया है तो प्रति एकड़ 8 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। इसके बाद आता है बीज उपचार। उड़द का बीज उपचार आप तीन चरणों में कर सकते हैं। पहले चरण में आप फफूंदनाशक या फंगीसाइड से बीज का उपचार करें और दूसरे चरण में आप कीटनाशक और तीसरे और आखिरी चरण में राइजोबियम कल्चर से बीजों को उपचारित कर सकते हैं। बात करते हैं सबसे पहले फंगीसाइड से बीज उपचार की, तो फंगीसाइड के रूप में आप यूपीएल की साप फंगीसाइड से 2 ग्राम प्रति केजी बीजों को उपचारित कर सकते हैं। वहीं कीटनाशक से बीज उपचार की बात करें तो आप इमिडाक्लोप्रिड सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू एस एस सात ग्राम प्रति केजी बीजों को उपचारित कर सकते हैं। वहीं राइजोबियम कल्चर की बात करें तो 50 एम एल इफ्को का राइजोबियम कल्चर आपको लेना है। साथ ही 50 ग्राम गुड़ की आवश्यकता होती है। गुड़ को पानी में मिलाकर आप राइजोबियम कल्चर से बीजों को छिटक कर बीज उपचार कर सकते हैं। बीज उपचार होने के बाद बीज को छांव में सुखाए, उसके बाद आप बुवाई कर सकते हैं। उन्नत किस्मों यानी कि टॉप वैरायटियों की बात करें तो अलग-अलग क्षेत्रों में उड़द की अलग-अलग वैरायटियाँ आती है। उड़द की कोई पॉपुलर वैरायटी नहीं है जिसे हर एक क्षेत्र में लगाया जा सके। कुछ किसान देसी उड़द की बुआई करते हैं, कुछ किसान हाइब्रिड प्राइवेट कंपनियों की उड़द की बुआई कर देते हैं। वैसे कुछ उड़द की वैरायटियाँ हैं जैसे कि प्रताप उड़द, शेखर दो, बसंत बहार, टी नाइन आदि उड़द की उन्नत किस्में हैं। किसान भाइयों, आप जब भी उड़द की बुवाई करें तो खरीफ सीजन वाली उड़द की किस्मों का ही चयन करें। कुछ ऐसी वैरायटियाँ होती है जिनकी बुवाई गर्मी के मौसम में भी की जाती है। आप उड़द की बुवाई जब भी करें तो उस समय वैरायटियों की जानकारी आपके पास होना चाहिए, उसी के बाद आप उड़द की बुवाई करें। इसके बाद खरपतवार नियंत्रण की बात करें तो बरसात के मौसम में उड़द में खरपतवारों का अटैक सबसे ज़्यादा हो जाता है।
उड़द में खरपतवार नियंत्रण नियंत्रण के लिए आप खेत में डोरे या कुल्पे चलाकर खरपतवार को नियंत्रित कर सकते हैं या निराई गुड़ाई के सहारे खरपतवार को नियंत्रित कर सकते हैं। वही रासायनिक तरीके की बात करें तो जब आपकी फसल 25-30 दिन के आसपास हो जाती है, उस समय आप इमेजाथाइपर 10 प्रतिशत एस एल टेक्निकल वाली दवाइयों का 300 एम एल प्रति एकड़ की दर से छिड़काव भी कर सकते हैं, जिससे आपके खेत में कोई भी खरपतवार नहीं रहेगा। खरपतवार नियंत्रण इस प्रकार से आप कर सकते हैं। इसके बाद अगला बिंदु आता है खाद और उर्वरक। उड़द एक दलहनी फसल है, जिस कारण अगर आप खेत तैयारी में संतुलित खादों का प्रयोग करते हैं तो बाद में पौधे को किसी भी प्रकार से खादों की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि उड़द की फसल एक प्रकार से पौधे की मिट्टी के लिए खाद का काम ही करती है। बहुत से किसान भाई मिट्टी में खाद की मात्रा को बढ़ाने के लिए या रबी सीजन में फसल का ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए बरसात में उड़द की बुवाई करते हैं। इसके अलावा शुरुआत में अगर आपके पौधे की ग्रोथ अच्छे से नहीं होती है, पौधा पीला नज़र आता है या खेत में नाइट्रोजन की कमी होती है, तो उड़द की फसल 20-25 दिन के आसपास होती है, उस समय आप प्रति एकड़ 30 किलोग्राम यूरिया ले सकते हैं, वही 8 से 10 किलोग्राम सागरिका दानेदार का प्रयोग भी कर सकते हैं। लेकिन आप उड़द की फसल में ज़रूरत के अनुसार ही यूरिया का प्रयोग करें, क्योंकि बहुत से किसान भाई ज़्यादा यूरिया डाल देते हैं, जिससे क्या होता है कि पौधे की ग्रोथ ज़्यादा हो जाती है, पौधे में ब्रांचिंग नहीं निकल पाती है, फल फूल नहीं आते हैं और पौधे की हाइट बढ़ जाती है। इसलिए आप ज़रूरत के अनुसार ही उड़द में यूरिया का प्रयोग करें। अगर पौधे में यूरिया की ज़रूरत नहीं है तो आप यूरिया का प्रयोग ना करें। इसके बाद अगला बिंदु आता है कीट एवं रोग। उड़द की फसल में कई प्रकार के कीट व रोगों का अटैक होता है, जैसे कि उड़द में पीला मोज़ेक वायरस का अटैक, फंगस जनित रोग जैसे कि पाउडरी मिल्ड्यू, डाउडरी मिल्ड्यू, पत्तों पर धब्बे बनना और इल्लियों का अटैक, जैसे कि छोटी छोटी रस चूसक कीटों का अटैक भी होता है, छोटी छोटी इल्लियाँ, फलियों को काटने वाली सेमोलेपर इल्ली आदि का उड़द की फसल में सबसे ज़्यादा अटैक होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं पीला मोज़ेक वायरस के बारे में। किसान भाइयों, वायरस अगर आपके खेत में एक बार फैल जाता है तो इसको कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल और चुनौतीपूर्ण होता है। इसलिए आपके खेत में जब भी आपको पीला मोज़ेक वायरस के पौधे नज़र आए, तुरंत आप उनको उखाड़ कर बाहर फेंक सकते हैं। वायरस सफ़ेद मक्खी के कारण फैलता है। सफ़ेद मक्खी पौधे के पत्तों पर लग जाती है और पत्तों का रस चूसती रहती है, जिससे पौधा पीला पड़ना शुरू हो जाता है। यह रोग धीरे धीरे पूरे खेत में फैल जाता है। सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल करने के लिए आप एसिटामिप्रिड बीस प्रतिशत एस पी का 150 से 200 ग्राम प्रति एकड़ की दर से प्रयोग कर सकते हैं, या इसके अलावा आप डाइफेंथ्यूरॉन पचास प्रतिशत डब्ल्यू पी का 200 से 250 ग्राम एक एकड़ में लगभग 150 से 180 अस्सी लीटर पानी में स्प्रे भी कर सकते हैं, जिससे सफ़ेद मक्खी कंट्रोल हो जाएगी और आपके खेत में पीला मोज़ेक वायरस का अटैक नहीं होगा। इसके अलावा उड़द की फसल में फंगस संबंधी रोग काफ़ी ज़्यादा दिखाई देते हैं, जैसे कि डाउडरी मिल्ड्यू, पाउडरी मिल्ड्यू, पत्तों पर धब्बे बनना, पौधे में फंगस का अटैक होने से पौधे की ग्रोथ रुकना और पत्तों का पीला होना, यानी कि फंगस संबंधी बीमारियाँ उड़द की फसल में कई प्रकार से देखी जाती है। फंगस संबंधी कीटों की रोकथाम के लिए आप यूपीएल की साफ फंगीसाइड का 300 ग्राम प्रति एकड़ की दर से प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके अलावा उड़द की फसल में छोटी छोटी इल्लियों का अटैक या फलियों को काटने वाली इल्लियों का अटैक सबसे ज़्यादा दिखाई देता है। आपकी फसल में अगर छोटी छोटी इल्लियों का अटैक प्रारंभिक स्टेज में है तो आप हल्के कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि प्रोपेनोफॉस चालीस प्रतिशत, साइपरमेथ्रिन चार प्रतिशत ई का दो सौ पचास एम एल प्रति एकड़ की दर से प्रयोग भी आप कर सकते हैं, जिससे सभी प्रकार की छोटी छोटी इल्लियाँ कंट्रोल हो जाएगी। इसके अलावा भी आप इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच प्रतिशत एस जी का अस्सी से नब्बे ग्राम प्रति एकड़ की दर से प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी फसल में अगर इल्लियों का ज़्यादा अटैक है तो आप जैसे कि कोराजन, फेम और एम्प्लिको जैसी हेवी दवाइयों का प्रयोग कर सकते हैं, जिनसे आपकी उड़द की फसल में लगने वाली सभी प्रकार की समस्त इल्लियाँ कंट्रोल हो जाएगी। लेकिन ये दवाइयाँ थोड़ी महंगी पड़ती है और इनका खर्च ज़्यादा होता है। इस कारण आप उड़द की खेती में कम लागत वाली दवाइयों का स्प्रे करें ताकि आपको रिजल्ट भी मिल जाए, आपकी लागत ज़्यादा ना आए। क्योंकि उड़द की खेती से आप कम से कम लागत से अधिक से अधिक मुनाफा लेने की कोशिश करिए। इसके अलावा उत्पादन और हार्वेस्टिंग की बात करें तो उड़द की फसल की वेराइटियाँ मात्र साठ से पचहत्तर दिन के मध्य पककर तैयार हो जाती है। यानी कि खरीफ के सीज़न में आप जितनी भी फसलें लगाते हैं उनमें से सबसे पहले उड़द की ही हार्वेस्टिंग होती है। उड़द पकने के बाद आप आसानी से कटाई कर थ्रेसिंग कर सकते हैं। उत्पादन की बात करें तो अगर आप उन्नत तरीके से खेती करते हैं तो 10 से 15 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक आप उड़द की खेती से उत्पादन ले सकते हैं। इस साल जो उड़द का भाव है अभी के समय वो साढ़े पाँच हज़ार के आसपास है। ऐसे में आप अगर अच्छा उत्पादन लेते हैं तो उड़द की खेती से काफ़ी शानदार मुनाफा कमा सकते हैं। साथ ही आपका जो खेत है वो भी समय से खाली हो जाता है। उड़द की खेती में लागत कम आती है, साथ ही इसकी फसल मिट्टी में खाद का काम भी करती है। कम समय में आपका खेत खाली हो जाता है। रबी सीजन में आप अन्य फसलों की बुवाई समय से कर पाते हैं। इसलिए अगर आप उड़द की खेती करते हैं तो कम से कम लागत में आप अधिक से अधिक मुनाफा ले सकते हैं। लेकिन बरसात के मौसम में उड़द का उत्पादन थोड़ा कम निकलता है, क्योंकि बरसात के कारण उड़द की फसल नष्ट हो जाती है। उड़द में काफ़ी कम सिंचाई की आवश्यकता होती है। आप अगर बरसात में खेती कर रहे हैं तो ढलान वाले खेतों में ही उड़द की खेती करें। साथ ही आप खेत में पानी का भराव ना होने दें, जल निकास वाली मिट्टी में ही उड़द की खेती करें। तो ये थी उड़द की सफल उन्नत वैज्ञानिक खेती। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने किसान साथियों के साथ शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।